हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। esha deol ने अब अपने पति को कर दिया है अपने पापा से कंपेयर। बिल्कुल सही सुना आपने। esha deol का एक बयान तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो अपने पापा Dharmendra की तुलना अपने पति bharat Takhtani से करती नजर आ रही हैं। क्या है पूरा माजरा मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले गाइज आप लोग Gossip Town को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, वीडियो को लाइक कर ले और शेयर भी जरूर करिएगा। देखिए, जैसा कि हम सब जानते हैं कि भरत और ईशा ने शादी के 12 सालों बाद अपना रिश्ता खत्म करने का फैसला लिया है और ये दोनों ने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ किया है। ऐसे में हर कोई शॉक्ड है इस बड़े फैसले की खबर सुनकर। कहा जा रहा है कि bharat Takhtani का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है और वो ऐसे में ईशा से तलाक लेना चाहते हैं। ईशा के सामने भी भरत का जब सच आया तो वो भी पूरी तरीके से टूट कर बिखर गई। ऐसे में गाइज अब ना एक इंटरव्यू वायरल हो रहा है esha deol का, जिसमें वो अपने पापा का कंपैरिजन अपने पति bharat Takhtani से करती नजर आई थी। दरअसल एक वक्त था कि ईशा को लगता था कि जो उनके पति भरत है वो बिल्कुल उनके पापा की तरह है। जैसे कि ईशा की माने तो उनके पापा Dharmendra है फैमिली मैन और वो अपनी पत्नी से बेहद प्यार करते हैं, तो वही ईशा को भी लगता था कि भरत उनसे बहुत प्यार करते हैं। और भरत जब उनकी ज़िंदगी में आए तो ईशा को लगने लगा था कि उनकी ज़िंदगी अब कंप्लीट हो गई है, उनकी ज़िंदगी को एक मकसद मिल गया है, क्योंकि जो भरत थे वो उन्हें काफ़ी ज़्यादा सच्चे ईमानदार लगते थे। और हमेशा से ही ईशा को लगता था कि जो bharat Takhtani है वो बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल है, यानी कि वो अपने प्यार को और अपने परिवार को साथ लेकर चलना जानते हैं। और यही वजह थी कि ईशा को भरत पसंद आ गए थे, क्योंकि कहीं ना कहीं ईशा को भरत की जो झलक है ना वो अपने पिता की तरह लगती थी। अब ऐसे में esha deol के मायने क्या थे, मतलब क्या थे इस लाइन के, ये आप भी हमें बता सकते हैं कमेंट करके, क्योंकि लगातार जो सोशल मीडिया पर लोग हैं वो कहीं ना कहीं इसे ना अब वाले हालातों पर जोड़कर देख रहे हैं। लोगों का कहना है क्या ईशा को पहले से ही पता था कि जो उनके पति है वो भी उनके पापा की तरह दो शादियां करेंगे, दो रिश्ते रखेंगे? क्या अब जो भरत है उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है, ये तमाम चीज़ें क्या ईशा को पहले से आभास होती नजर आ रही थी? इस तरह के you know social media पर चीज़ें सामने आ रही है। पर गाइज मैं आपको बताना चाहती हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि ईशा को हमेशा से अपने पिता की तरह काफ़ी ज़्यादा समझदार लगते थे bharat Takhtani. बहरहाल गाइज कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिएगा Gossip Town.